Hey guys, welcome back to my YouTube channel health and medicine talk पर मैं हंसिका और आज मैं बात करने वाली हूँ पंचसकार चूर्ण के बारे में। दोस्तों, मार्केट में अलग अलग ब्रांड के पंचसकार चूर्ण अवेलेबल हैं, पर मैंने यहाँ पे डाबर कंपनी का पंचसकार चूर्ण लिया है। मैं बात करने वाली हूँ पंचसकार चूर्ण के फ़ायदों के बारे में, इसे कब, क्यों और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके कोई Side effects भी हो सकते हैं और इसका इस्तेमाल कितनी मात्रा में किया जा सकता है, ये सब जानकारी मैं आपको दूंगी। पर वीडियो शुरू करने से पहले फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस और पैकिंग के बारे में। तो कुछ इस तरह की डिब्बी में ये 60 ग्राम की पैकिंग में आता है। इसका मार्केट प्राइस इस समय सेवेंटी फाइव रुपये है। डाबर कंपनी द्वारा इसको बनाया गया है और ये आपको किसी भी मेडिकल या आयुर्वेदिक स्टोर पर आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें पाया जाता है हरड़, अदरक, सेंधा नमक, सनाए और सौंफ आदि। दोस्तों, अब बात करते हैं पंचसकार चूर्ण से होने वाले फ़ायदों के बारे में, पर उससे पहले जानते हैं कि पंचसकार चूर्ण है क्या। पंचसकार चूर्ण पांच प्रकार के यौगिकों से तैयार की गई एक दवा है जो पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद मानी जाती है। पंचसकार चूर्ण पेट व पाचन से जुड़े हर प्रकार की प्रॉब्लम जैसे गैस, अपच, कब्ज, पेट दर्द, मल त्याग में प्रॉब्लम, एनल रीजन में दर्द या acidity जैसी प्रॉब्लम्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। डाबर के पंचसकार चूर्ण का इस्तेमाल मुख्यतः बदहजमी, कब्ज, acidity जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। पंचसकार में मौजूद हरड़ पाचन क्रिया को सुधारने में मदद करता है। हरड़ हमारे शरीर में मल त्याग की प्रक्रिया को बेहतर करता है और मल को मुलायम करके शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। पंचसकार चूर्ण में मौजूद अदरक में पेट के अल्सर की प्रॉब्लम को ठीक करने के गुण होते हैं। ये पेट की गैस और सीने की जलन जैसी समस्या को भी दूर करता है। पंचसकार में मौजूद सौंफ पेट की ऐंठन व दर्द को कम करने में मदद करता है। ये पेट की acidity को ठीक करता है। पंचसकार में मौजूद सेंधा नमक शरीर में गैस्ट्रिक जूस के स्राव को बढ़ाने में मदद करते हैं, जिससे डाइजेशन इम्प्रूव होता है। पंचसकार में मौजूद सनाए एक laxative का काम करता है, जो मल त्याग की क्रिया को बेहतर करके शरीर से मल को बाहर करने में मदद करते हैं व कब्ज जैसी समस्या से राहत देते हैं। पंचसकार चूर्ण का इस्तेमाल बवासीर जैसी बीमारी से पीड़ित लोग भी करते हैं।
बात करें पंचसकार चूर्ण की डोज के बारे में तो पंचसकार चूर्ण को अलग अलग एज और जेंडर के लोगों में अलग अलग मात्रा में दिया जाता है। एक नॉर्मल एडल्ट में इसको दो से पाँच ग्राम चूर्ण को रात को सोते समय रोजाना गुनगुने पानी के साथ दिया जा सकता है। इसके अधिक फायदे पाने के लिए इसे पानी की जगह गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करें। बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। जितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा बताया गया है उतनी ही मात्रा में लें, ओवरडोज ना करें। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, वैसे तो पंचसकार चूर्ण में हर्बल इंग्रेडिएंट्स होने के कारण इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स देखे नहीं गए हैं, फिर भी अपने डॉक्टर से एक बार परामर्श ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, ये तो थी छोटी सी जानकारी डाबर के पंचसकार चूर्ण के बारे में। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी और बेनिफिशियल रहेगी।